Hello दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल TAIYARI JEET में। आज हम देखने वाले हैं जुलाई माह के जो आपका मासिक आकलन टेस्ट होने वाला है 2023 में कक्षा आठवीं के विषय हिंदी का संपूर्ण हल देखने वाले हैं। यदि आपने पिछले वाले सब्जेक्ट अंग्रेजी, गणित, हिंदी, संस्कृत मतलब जो आपके शेष सब्जेक्ट हैं उनके हल नहीं देखे हैं तो वीडियो के लास्ट में आपको यहाँ पर इसको दे दिया जाएगा, तो आप इन पर क्लिक करके आप उनको देख सकते हैं। और यदि चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, इसी प्रकार की वीडियो आपको मिलती रहती है यहाँ पर। तो यहाँ पर पूर्णांक आपका 25 नंबर का होने वाला है और आपको समय अवधि यहाँ पर 40 मिनट की मिलने वाली है। तो हम यहाँ पर पूरे यहाँ पर पूरे क्वेश्चनों का हल देखेंगे। पहला हमारा प्रश्न यहाँ पर होने वाले हैं वस्तुनिष्ठ प्रश्न। तो आइए इनके हल देखते हैं। ये एक एक नंबर के आपके होने वाले हैं। तो पहला प्रश्न दिया है, इनमें से शुद्ध रूप क्या है, यानी शुद्ध शब्द छांटना है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका मुसीबत, यानी ऑप्शन डी हो जाएगा सही। इसके बाद लिखा है खुश नसीब का विलोम शब्द होगा, तो खुश नसीब का क्या होगा आपका सही, इसका हो जाएगा बदनसीब। इसके बाद दुर्जन शब्द का अर्थ होता है, दुर्जन कौन होता है, उसका अर्थ होता है आपका दुष्ट, तो ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। तो ये हमारे आंसर हैं। पहले का है आपका खुश, यहाँ पर लास्ट वाला, इसके बाद इसका भी लास्ट वाला है, इसका आपका दूसरे नंबर का है। अब हम अगला क्वेश्चन देखेंगे। तो ये हमारे क्वेश्चन नंबर रहने वाले हैं अगले वाले। ये आपके अति लघुत्तरीय प्रश्न हैं, वो वस्तुनिष्ठ प्रश्न थे। ये आपके दो दो अंक के होने वाले हैं तीनों क्वेश्चन, ठीक है। तो यहाँ पर इनको देखिए क्या लिखा है। पहला क्वेश्चन हमारा दिया गया है, इसको पढ़ लेते हैं। तो पहला प्रश्न लिखा है हमारा यहाँ पर, पचराही कहाँ स्थित है। दूसरा, समाज को स्वाश्रमी कैसे बनाया जा सकता है। और तीसरा आपका पर्यायवाची शब्द लिखना है, सूर्य, हवा के दोनों के पर्यायवाची भी लिखना है आपको। तो देखिए यहाँ पर आपको पर्यायवाची दिखने वाले हैं, सूर्य के पर्यायवाची आपके दिख रहे होंगे, सूर्य के आपके पर्यायवाची यहाँ पर दिख रहे होंगे आपको, तो अच्छे से इनको लिख लेना है। तो सूर्य के पर्यायवाची लिख लेंगे। इसके बाद हवा के पर्यायवाची दिख रहे होंगे नीचे, तो आप इनको भी नोट डाउन कर लीजिए अच्छे से। तो ये आपको यहाँ पर कंप्लीट कर लेना है। तो हम अगला क्वेश्चन देखेंगे जो चौथा क्वेश्चन है और पांचवा क्वेश्चन, छठवें के आपका आंसर यहीं पर दिख रहे होंगे। तो आइए चौथा क्वेश्चन देख लेते हैं क्या दिया गया है हमारा, पचराही कहाँ स्थित है, ठीक है। तो इसका आंसर आपका ये दिया गया है, तो इसका आंसर ये दिया गया है, इसको अच्छे से देख लीजिए। यहाँ लिखा पचराही छत्तीसगढ़ के कबीरधाम जिले में लगभग यहाँ पर लिखा है फोर्टी फाइव पैंतालीस किलोमीटर दूर हाप नदी से, हाप नदी के पास मेकल पर्वत श्रेणी के गोद में बसा हुआ है। पचराही एक छोटा सा गांव है। छत्तीसगढ़ की धरती कला संस्कृति के नाम से यह प्रसिद्ध है। यहाँ बहुत से पुराने युग के समय से अनेक स्थानों पर मंदिर, कला तथा यहाँ पर महल स्थित हैं। तो ये हमारा क्वेश्चन नंबर चौथा कंप्लीट होता है। तो उनको अच्छे से आपको कर लेना है। यदि पूरा नहीं होता है या तो आप यहाँ तक लिख सकते हैं, इसका यहाँ तक भी आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। यहाँ तक, यहाँ छोटा, यहाँ तक कर लीजिए, यहाँ पर यह एक छोटा सा गांव है। यदि इतना नहीं होता है या तो कोई दिक्कत नहीं, तो यहाँ तक ही आप याद कर लेंगे, यहाँ तक तो भी आपका पूरे नंबर आपको दिए जाएंगे। इसके बाद क्वेश्चन नंबर पाँचवा देखिए, स्व, ठीक है। तो यहाँ पर लिखना स्वाश्रमी से, तो यहाँ पर लिखा है स्वाश्रयी अर्थात अथवा स्वनिर्भर निर्भर समाज का अर्थ है स्वयं पर निर्भर रहना या होना। अर्थात जब व्यक्ति स्वयं पर निर्भर हो जाता है तो वह अपना कार्य स्वयं करता है। अपनी या उसकी अपनी स्वयं का उसकी अपनी स्वयं का की पहचान अपने कर्म से होती है। यही एक निर्भर, स्वनिर्भर और सभ्य समाज की पहचान है। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखेंगे। ये हमारा क्वेश्चन रहने वाला है अगला। तो ये क्वेश्चन नंबर हम सातवां देखने वाले हैं। तो ये रहा हमारा क्वेश्चन नंबर सातवां। लघु उत्तरीय प्रश्न है आपका, तीन तीन नंबर के होने वाले हैं। तो सातवां क्वेश्चन दिखा है यहाँ पर, पचराही से प्राप्त जीवाश्म किन जीवों के हैं। इसके बाद आप उपसर्ग से जोड़कर तीन शब्द बनाइए। तो आइए इनको देखते हैं। तो ये रहा आपके, कुछ समय पहले यहाँ की खुदाई में यानी पचराही खुदाई में दो जलीय जीवों यानी प्राणियों के जीवाश्म मिले, जिनमें एक मोलास्का घोंघा परिवार का है और दूसरा आपका पायला परिवार का है। ये इसका आंसर हो जाएगा सातवें वाले क्वेश्चन का। आठवें क्वेश्चन में हमें उपसर्ग बनाने थे आ जोड़कर तीन कोई, तो यहाँ पर तीन ही लिखेंगे, आजीवन, आमरण और आगमन। इनको नहीं लिखिएगा, इनमें से आप जितने दिए गए हैं इनमें से आपको सबको छोड़ देना है, केवल आपको तीन दिए हैं तो तीन ही लिख लीजिएगा, आजीवन, आमरण और आगमन। तो ये क्वेश्चन नंबर हमारा आठवें का आंसर हो जाएगा। इसके बाद नौवां क्वेश्चन देखते हैं क्या दिया गया है। तो ये रहा हमारा क्वेश्चन नंबर नौवां। तो नौवें क्वेश्चन में आपका दिया गया यहाँ पर दो क्वेश्चन दिए गए हैं दीर्घ उत्तरीय के। नौवां क्वेश्चन और दसवां क्वेश्चन आपका पाँच पाँच अंकों का है। तो ये आपका खंड बा दिया गया है प्रोजेक्ट कार्य से, तो इसका भी हल हम इसमें देखेंगे। तो क्वेश्चन नंबर नौवां देख लीजिए क्या लिखा है, हमें चापलूसों से हमेशा दूर क्यों रहना चाहिए। इसके बाद गांधी जी के बारे में हमें पांच वाक्य लिखने हैं प्रोजेक्ट कार्य के लिए। तो आइए पहले इसको देख लेते हैं, चापलूसों से हमें क्यों दूर रहना चाहिए। तो देखिए सभी को रहना चाहिए, क्यों रहना चाहिए। और एक व्यक्ति को उन लोगों से दूर रहना चाहिए जो आपके सामने चापलूसी का काम करते हैं, लेकिन आपकी पीठ पीछे पीठ के पीछे आपके बारे में बुरा भला बोलते हैं। वे आपको अपूर्णीय क्षति पहुंचाते हैं। ऐसी दोस्ती जहरीले दूध की तरह होती है। ऐसे लोग से ऐसे लोगों से बस दूर रहना चाहिए। तो ये हमारा आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर नौवे का। इसके बाद क्वेश्चन नंबर दसवां जो हमारा प्रोजेक्ट कार्य का है उसका आंसर हमें यहाँ पर करना है। महात्मा गांधी जी के उसके महात्मा गांधी जी के बारे में दस यहाँ पर पाँच पॉइंट लिखने हैं। तो पहला पॉइंट हमारे यहाँ पर दिया गया, इसको देख लीजिए। तो क्या दिया गया है देखिए अच्छे से। तो यहाँ पर दिया गया है, पहला पॉइंट है, भारत की आज़ादी में गांधी जी का महत्वपूर्ण योगदान है। सेकंड दिया गया है, गोपाल कृष्ण गोखले को ये अपना राजनीतिक गुरु मानते थे।
इसके बाद अगला दिया गया हमारा, गांधी जी सदैव ही अस्पृश्यता व अन्य कुरीतियों के विरोध में थे। बापूजी ने देश के आज़ादी के लिए बहुत से, बहुत सारे आंदोलन किए। और आपका अगला दिया गया है, महात्मा गांधी स्वाधीनता आंदोलन के एक प्रमुख स्तंभ माने जाते हैं, यानी राजनेता माने जाते हैं। यहाँ पर हमारा ये क्वेश्चन है, दस ही क्वेश्चनों के आंसर यहाँ पर कंप्लीट होते हैं। यदि आपने पिछले वाले वीडियो यानी विज्ञान, अंग्रेजी, गणित, संस्कृत, सामाजिक विज्ञान के आंसर नहीं देखे हैं तो आपको डिस्प्ले पर यहाँ पर शो हो रहे होंगे, तो आप यहाँ पर इनको देखकर कंप्लीट कर सकते हैं। तो।